वालकम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपको दिखाने जा रहे हूँ वेजिटेबल रभा उकमा बनाने की रेसिपी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एक पैन दिया हुआ है उसके अंदर मैंने तीन से चार चम्मत डाल दिया है और दूसरे साइड दूसरा पैन रख दिय Famic.बड़ इसार अछे टकने लगे है तो अब इसके अंदर जा ढालदेगे हमें एक चमस्त चना डाल एक चमश हम ढाल देंगे इसके अंदर मूंक की डाल हाप्जा हो तो इसके अंदर एक चमश ऊड़द की डाल भी डाल सकते हो अब डाल देंगे तहंता हaleीं कर बिदर से एक आद मिनिक तक भूनने देंगे जिसके विज़े से यह जा लेना वह एकड़ा से क्रिश्पी बन जाएंगी उसके बाद हम क्या करेंगे क्रिश्पी बन जाए उसके बाद हमें एक कटा हुआ प्यास डाल देंगे इसके अंदर प्याज को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे प्याज को आदे मिनुट कर ने नहीं भूनेंगे तो जर नस risque हो जाएगा बस क्वोल कमल दीजिया और यह देखिज बाद इसके बाद पाकी का वह इसंसर जेन पर ने यह हमारी प्यास भून चुकी है तो अब हम डालेंगे एक कटा हुआ कैपसिकम उसके बाद डाल देंगे हम हरी मिर्च जो तिखी वाली आती है वो तो 3-4-5 आप जितना तीखा बनाना चाहो उसके हिसाब से आपको इस मिर्च डालनी है ठीक है हरी मिर्च डालने के बाद हम ड अब इस मेशन को हम अच्छे से हिला देंगे आप चाहो तो इसके अंदर मटर भी डाल सकते हैं और मैंने थोड़ी से मुझ फली के दाने डाल दिये मेरे बच्च को पसंदे है इसलिए डाले आप चाहो तो स्किप कर सकते हो अब इसके अंदर डालेंगे हम 2-3 कड़ी जो ल छास आप चाहो तो छास की जगा नीबू नी चोड़ सकते हो मैंने छास डाली एक कटोरी और बाकी का मैं पानी एक कर रही है थोड़ा ऐसा खटा पनाएगा तो उपमा बहत ही जादा टेस्ट ही लगेगा इसलिए मैंने इसके अंदर छास डाल दिये अब यह थोड़ा सा ग कर देंगे एक चमच घी जालने से ना बहुत अच्छा बनता है टेस्टी बनता उसका स्वाथ बहुत अच्छा आता है अब क्या करेंगे थोड़ा-थोड़ा करके हमने जो वह सूजी का आटा है उसको भून के रखा है उसको इसके अंदर डालते जाएंगे और मिश्रन को ह और मिश्रन को हिलाके मिक्स कर लेना है और एक साथ सूजी का अटा हटा अटाक से डाल दो गया आप तो एक जगह चिपक जाएगा आपको थोड़ा-थोड़ा करके डालते रहना है और मिश्रन को हिलाते रहना है बस इस तरह से मिश्रन मिक्स हो जाएगा और इसको आपको पांच मिट ठक धक के रखना है, पांच मिट में आपका उक्मा बनके रडी हो जाएगा और आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना सो हमारा उकमबन के रेडी हो गा है हम इसको साव कर लेते हैं फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैंबे जैशी कृष्ण जैमादे यू बबाई एंड थैंक्स पो वाचिंग